ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आज के इस वीडियो में जानेंगे आखिर क्यों किसी भी व्रत के बाद उद्यापन का विशेष महत्व क्यों होता है। क्या कुछ ऐसे भी व्रत होते हैं जिनका उद्यापन नहीं होता? तो मान लो यदि आप व्रत करते हैं और उसके बाद उद्यापन नहीं करते तो क्या इससे व्रत का फल मिलता है या नहीं मिलता? तो शास्त्र के अनुसार व्रत के बाद उद्यापन करना महत्वपूर्ण होता है। उद्यापन के बगैर व्रत का फल नहीं प्राप्त होता। बता दें कि व्रत का समय पूरा होने के बाद जो अंतिम पूजा का अंतिम व्रत होता है उसी में किसी किसी व्रत का उद्यापन होता है। लोग व्रत तो कर लेते हैं, लेकिन कई बार जानकारी के अभाव में या समय के अभाव के कारण व्रत का उद्यापन नहीं करते। इसी कारण उन्हें व्रत का फल प्राप्त नहीं होता और व्रत निष्फल हो जाता है। इसलिए बहुत जरूरी है कि व्रत के पूरा होने के बाद उसका उद्यापन किया जाए। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि उद्यापन का अर्थ क्या होता है। तो उद्यापन का अर्थ होता है भली भांति किसी काम का पूरा होना, विधि पूर्वक कार्य संपन्न होना। तो कुछ ऐसे भी व्रत हैं जिसमें उद्यापन नहीं किया जाता, उसमें उद्यापन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे नवरात्रि, इसमें कोई उद्यापन की ज़रूरत नहीं है। जन्माष्टमी, इसमें कोई उद्यापन करने की ज़रूरत नहीं है। रामनवमी का व्रत, इसमें भी उद्यापन करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अब ये जान लेते हैं कि किस व्रत में उद्यापन होता है। तो जैसे मंगला गौरी का व्रत करते हैं, संतोषी माता का व्रत आप करते हैं, तो उसमें उद्यापन करने की ज़रूरत है। वहीं सोलह सोमवार, मंगलवार, वैभव लक्ष्मी, गणेश चतुर्थी, पशुपति व्रत, एकादशी, प्रदोष, रविवार का व्रत, गुरुवार का व्रत, पूर्णिमा का व्रत, इन सब व्रतों में उद्यापन की ज़रूरत है। बिना उद्यापन के व्रत पूर्ण नहीं माने जाते। बिना उद्यापन के व्रत निष्फल हो जाते हैं, यानी उसका फल नहीं मिलता। वहीं यदि पूजा पाठ व्रत में कोई गलती हुई हो या फिर किसी कारण कोई व्रत छूट गया हो तो इन व्रतों की पूर्णता के लिए उद्यापन किया जाता है। इसलिए आप जो भी व्रत करें उसका उद्यापन अवश्य करें। हर हर महादेव।